हेलो दोस्तों, नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल सभी को। जीएस न्यू कार्ड में आपका हार्दिक स्वागत और अभिनंदन करते हैं। आज हम बात करेंगे NIOS D.El.Ed को लेकर महत्वपूर्ण सूचना क्या है। बिहार शिक्षक भर्ती फेज टू, अभी जो बीपीएससी की भर्ती चल रही है, इसमें बीपीएससी ने एक नोटिस जारी किया है, ऑफिशियल नोटिस है, देख सकते हैं जैसे हमने थंबनेल में लगा रखा है। इसमें कहा गया है उस नोटिस में कि NIOS D.El.Ed के जितने विद्यार्थी हैं जल्दी इनको ये नोटिस पे जाके, मतलब कि इनको जाके वेबसाइट पे क्या क्या करना है इसके बारे में जल्दी ये काम करना है, उनके लिए है। चलिए पहले नोटिस देख लीजिए, बिहार लोक सेवा आयोग की नोटिस है ये। इसमें आपको ये बताया गया है कि जितने D.El.Ed अभ्यर्थी हैं उनके लिए क्या करना है। चलिए पहले आप समझ लेते हैं पूरा नोटिस, उसके बाद आपको बताएंगे इसमें करना क्या है। विज्ञापन संख्या 27/2023 विद्यालय अध्यापक प्रतियोगिता परीक्षा के वर्ग 1 से 5 तथा 6 से 8 के अध्यापक पद में नियुक्ति के लिए जिन अभ्यर्थियों ने D.El.Ed के प्रशिक्षण योग्यता के आधार पर आवेदन किया है, वैसे अभ्यर्थियों को माननीय सर्वोच्च न्यायालय के आदेश का अनुपालन सुनिश्चित करने के लिए D.El.Ed से संबंधित विस्तृत जानकारी उपलब्ध कराना है। इसके लिए अभ्यर्थी 16/12/2023 आज से दिनांक 18/12/2023 तक आयोग की website online BPSC Bihar government पर जाकर यूज़र नेम और आईडी पासवर्ड के नाम पर अपनी वेबसाइट को खोल के उस पर अपने सारे डॉक्यूमेंट्स जो भी आपने किया है, कहाँ से किया है, सारी ड्यूरेशन को फिल करना, यही नोटिस है। बहुत सारे लोग कह रहे हैं नहीं नहीं बीपीएससी बीपीएससी ने NIOS D.El.Ed को बाहर कर दिया, ऐसा कुछ नहीं, आपको बिल्कुल पैनिक होने की ज़रूरत नहीं। बस आपसे ये चीज़ मांगी गई क्या है कि इतने तारीख 16 से आज से 18/12 को और मतलब 18 दिसंबर तक अब वेबसाइट पे जाकर यूज़र नेम और पासवर्ड को लॉगिन करके डैशबोर्ड पे, जैसे आप बीपीएससी की साइट खोलते हैं डैशबोर्ड पे जाते हैं तो ये अपना खुलता है। Enter the detail valid, enter the आपको D.El.Ed की जो डिटेल्स है उसको क्लिक करना है, उस पर विवरण देना है, सुनिश्चित करना है। कृपया इस उच्च प्राथमिकता दें क्योंकि निर्धारित तिथि में अपेक्षित विवरण पोर्टल पर नहीं देने की स्थिति में कृत्य सर्वोच्च न्यायालय के आदेश की अवहेलना मानते हुए उनका अभिनस्त रद्द किया जाएगा। मतलब कि कहने का मतलब आपका जो कैंडिडेचर है वो निरस्त कर दिया जाएगा। कौन कह रहा है? बीपीएससी के। देखिए परीक्षा नियंत्रक बिहार लोक सेवा आयोग पंद्रह पंद्रह दिसंबर 2023 के नोटिस है, कल शाम को नोटिस आता है। इसमें आपको करना क्या है, आपको बस कुछ नहीं करना, कोई पैनिक होने की जरूरत नहीं, बस आपसे डिटेल मांगी गई है NIOS D.El.Ed का आपने कितने मंथ का कोर्स किया है, किस यूनिवर्सिटी से किया है और कहाँ से किया है। इसके लिए देखिए अभी बिहार शिक्षक मंच ने उन्होंने ट्वीट करके भी ये चीज़ एकदम स्पष्ट क्लियर किया है। न्यायालय के आदेश का अनुपालन सुनिश्चित करने के लिए D.El.Ed के संबंधित जानकारी उपलब्ध कराना है कि दिनांक अभ्यर्थी 16 से 18 आयोग की वेबसाइट पर जाकर यूजर नेम और आईडी पर क्लिक करके उसमें अपना विवरण सुनिश्चित कर दें और प्राथमिकता दें ताकि निर्धारित अभिजित विवरण पोर्टल पर नहीं होने की स्थिति में आपको सर्वोच्च न्यायालय के आदेश की अवहेलना मानते हुए अभ्यर्थी का वो मतलब रद्द कर दिया जाएगा, आपका कैंडिडेचर रद्द किया जाएगा, अभ्यर्थित्व क्या हो जाएगा, रद्द कर दिया जाएगा। मतलब कहने का मतलब आपका, इसीलिए आपको उसमें साफ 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 कहा गया है कि आप अपना जो भी जैसे एन आई एस में किस जगह से किया है, कहाँ से किया है, कैसे किया है, कितने मंथ का किया है, सारी चीज़ आपको डिटेल में फिल करना है। आप चलिए आपको बता देते हैं, B P S C T R E two में शामिल D.El.Ed अभ्यर्थी वेबसाइट पे लॉगिन D.El.Ed कोर्स को डिटेल आपको डिटेल अपडेट कर ले। डिटेल कोर्स में रेगुलर है या NIOS से बोर्ड यूनिवर्सिटी का नाम, कोर्स का पीरियड और पासिंग डेट भी जानकारी देनी है। कहने का मतलब आप खोलेंगे तो इस तरह का वेबसाइट खुल जाएगी, उसमें अपना डिटेल भरना है, उसके बाद सर्टिफिकेट अपलोड कर देना। अगर अपलोड का भी ऑप्शन भी थोड़ा आ रहा है तो नहीं, अपनी डिटेल भर देना है कि यूनिवर्सिटी का नाम भरना है, कितने साल कितने मंथ का कोर्स है, मतलब अठारह मंथ का तो अठारह मंथ, चाहे रेगुलर के विद्यार्थी हो चाहे कोई भी NIOS के D.El.Ed के विद्यार्थी हो, सभी को ये काम करना है। तो स्पष्ट रूप से आपको इसमें साफ साफ क्लियर भी बताया गया है और इसमें कहीं ऐसा नहीं है बहुत आपको पैनिक होने की कि हाँ हमको बाहर कर दिया गया, ऐसा कुछ नहीं। बस आपको अपनी NIOS D.El.Ed की डिटेल फिल करनी है जाके वेबसाइट पे। और उसमें कहा गया अगर आप नहीं करते हैं तो आपका रद्द कर दिया जाएगा, कैंडिडेचर रद्द कर दिया जाएगा, कहने का मतलब आपका शिक्षक पद से रद्द कर दिया जाएगा। ये आप खबर है। दूसरी बात यह है कि अगर इसमें और भी ज़्यादा दिक्कत का कोई बड़ी बात नहीं है। दूसरी चीज़ इन्होंने देखी बिहार या स्टेट क्वालिफिकेशन, उन्होंने भी ये साफ साफ स्पष्ट कर करके आपको बताया है कि जिन अभ्यर्थियों ने कक्षा एक से कक्षा छः से आठ तक के लिए शैक्षणिक योग्यता के आधार पर D.El.Ed के आवेदन किए हैं, उन्हें लॉगिन करके डैशबोर्ड पर जाकर D.El.Ed के संबंधित वेबसाइट पर अपनी सारी डिटेल उसमें साफ साफ उन्होंने मेंशन कर दिया है कि अपनी पूरी डिटेल भरना है कि आपने कितने मंथ का कोर्स किया, आप रेगुलर हैं या NIOS से D.El.Ed है, तो ये जानकारी बस अपलोड कर देनी। पहले भी बीपीएससी ने जैसे कि जो अपेयरिंग कंडी, इस बार तो अपेयरिंग लिया नहीं, पिछली बार अपेयरिंग नहीं तो उनका रिजल्ट आ गया तो उन्होंने अपलोड कराया। तो इसी तरह आपको भी करना है कि अपना डिटेल फिल करनी है। खबर यही थी और बात को बात को और किसी भी चीज़ की पैनिक होने की ज़रूरत नहीं है बिल्कुल, बस यही खबर है। अगर वीडियो पसंद आता है चैनल को लाइक करें, कमेंट्स करें, ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों में शेयर करें। शिक्षक भर्ती से किसी भी अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और पहली बार विजिट करें तो चैनल को बिल्कुल सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं नए वीडियो के साथ। जय हिंद साथियों, नमस्कार, सभी का दिन शुभ हो और आपको नौकरी लगी। I hope. Thank you all of you, have nice day, good day, thank you.